So hello everyone, welcome back to our new video So guys, आज मैं अन्बॉक्स करने वाल हूँ Asus का VivaBook K14 जो की बहुत ही light-weighted laptop है and इसका जो price है तो इससे भी जादा बहतर है इसका जो price है online में वे अप्रॉक्स 53 का है और 54 के लंसम का है offline, online दोनों जगह अब लेवल है So guys, चलिए हो फटाफ़ोड इसका उन्बॉक्स करते हैं और देखते हैं इसमें क्या-काइ features आपको मिलते हैं and साथ इसका configuration क्या-क्या इसमें आपको मिलता है So डबबा जो है मेरे पास जो है आज चुका है and सबसे पहले डबबे पे इसका model देख लेते है यहाँ पे आपको model मिलता है K413EAEB522WSS का model है So यहाँ पे आप video pause करके model एक बबर देख लें ताकि online search करने में आपको बहुत अशानी हो साथी यहाँ पे आपको configuration मिल जाता है इसमें आपको 3 color available है एक white color आता है, एक black color में और एक grey color में टोटल 3 color है, आप अपना हिसाब से color चूच कर सकते हो मेरे पास जो month of manufacturing है, वो January 2022 का month of manufacturing है का डबबा है, और MRP जो है इसका approach 8283 का MRP है, बट मैंने आपको बताया है कि आप इसे कितना में purchase कर सकते हो सो चले डबान box करते है यहाँ पे डबान box हो चुका है और सबसे पहले यहाँ पे आपको laptop मिलता है और साथी यहाँ पे आपको कुछ user manual मिलता है यहाँ पे आप देख सकते हैं इस ticket बगेरा भी इसमें मिलता है और साथी right box में यहाँ पे आपको एक power cable मिल जाता है आसूस का original power cable दिया गया है और साथी जो है laptop वाले box में यहाँ पे आपको 65W का यह के small pin charger मिलता है तो बात करें अगर charging time का तो एप्रॉक्स डियर घंटा लगता है laptop को full charge हो जाने में और अगर मैं बात करूं इसका battery backup का तो एप्रॉक्स 7-8 घंटा तक इसका battery backup है वैसे अगर आप इसका configuration wise अगर चलाएंगे या वीडियो वगेरा अगर आप देखेंगे तो एप्रॉक्स 4 घंटा से 5 घंटा यहाँ पे आपको battery backup मिलता है तो यहाँ पे आप laptop देख सकते हैं खलर जो है यह ब्लैक कलर में मेरे पास अबलेबल है और इसका बिल्ड क्वैल्टी है बहुत अच्छा यहाँ पे आपको बिल्ड क्वैल्टी मिलता है उपर साइड में थोड़े से जरूर फ्लेक्स दिखता है बाकि ऑवर ओल्ड जो है बहुत अच्छा है साथ ही यहां पर आपको आसोस भी वो मेंशन किया हुआ मिल जाता है जो कि देखने में और अच्छा लगता है अट्रैक्टिव लगता है और यहां पर आपको कुछ इसके फीचर्स मिलते हैं जैसे 40% ज्यादा बहतर प्रफॉर्मेंस ज्यादा बैटरी बैककर यह सारा कुछ इस इसमें जो है आपका फीचर्स मेंसर किया हूवा उपर में आपको मिल जाता है बहुत लाइट बैटेट है यहां पर आप दिक्षाक्ते हैं और भी उतना ही है यहां पर आप से grey ज्यादा स्意味 है ओ से यहां से भी आप देख सकते हैं इस side से में आपको दिखाता हूं आने इस side से भी आप इसका slimness देख सकते हैं बहुत भी slim laptop है light weighted है यहां पर आपको एक cut out दिया गया है जिससे आपका laptop को shutter open करने में बहुत easy होता है यहां पर यह one handed नहीं है आपको दोनों finger से जो है आपको open करना होगा ports की बात करें तो यहां पर आपको audio mic का jack साथ में C type एक USB HDMI port और साथ यहां पर आपको charging port इसमें मिलता है इसका opposite side की अगर मैं बात करूँ तो यहां पर भी आपको 2 USB पूर्ट मिलते हैं और साथ में SD card का ports मिलता है इसमें ports आपका भड़ाव पड़ा इसमें मिलता है इसका back side में देख लेते हैं बैक side में आपका दो speaker मिलते हैं dual studio speaker इसमें आपको मिलता है जो कि हर्मन कार्डन का है साथ हैं पर आपको inlet दिया गया है और डूल fan system इसमें अबर ग्रीपिंग मिलता है जिससे आपका लैप्टॉप का हाइट बरकड़ा राता है और एयर जो है फ्लो होने में ज्यादा दिक्कत नहीं होता जिससे आपका लैप्टॉप जो है बहुत कूल लाता है वेट की बात करें तो 1.40 के अप्राक्स बेट है और बहुत ही अच्छ आप लुक देख सकते हैं बहुत यह ट्रैक्टिव लुक है यहां पर पामरेट में इंटल कोड़ा फाइब का प्रोशेशरम का यहां पर आपको मिल जाता है साथी आईरिस एक्सी ग्राफिक्स मिलता है जो कि ऑन बोड़ ग्राफिक्स है MS Office मिल जाता है और साथी अगर मैं Base Body की बात करूं तो इसका भी Build Quality आपको बहुत अच्छा मिलता है फ्लैक्स बगेरा यहां पर आपको ना के बरावर ही देखने को मिलता है साथी जो है Sound Harman Kardon का Sound है और इसमें आपको मॉटर मिल जाता है असुस भी वबुक फोटिंग साथी यहां पर कुछ फीचर इसमें मिलते हैं जैसे इसका बहुत ही प्रोपर काम करता है यहां पर देख सकते हैं करें जाते हैं बहुत अच्छा यहां पर आपको काम करता है अगर मैं कीबॉर्ट जो है इसमेरा आपका चालेट की बोस्ट मिलता है जाय है साथी सिंगल बेकली यहां पर आपको जाता है बीच में नीचे साइड में थोड़ी से वेजल मिलते हैं बाकी ऊपर साइड में नरो बजल इस प्लेई यहां पर आपको मिलता है और 85% % पॉर्टी टू स्कून रिश्यो मिलता है तो आप वेजल समझ सकते हैं बहुत कम कम वेजल कामरा की बात करें तो 720 720 का एच्डी कैमरा है डूवल माइक के साथ यहां पर आपको डूवल मैक के साथ 720 का एच्डी कैमरा मिल जाता है आगे चलके मैं कुछ पोटो लिया हूँ भी मैं आपको दिखाऊंगा और साथी डिस्प्ले की बात करें तो फुल एच्डी डिस्प्ले मिलता है IPS पैनल है 500 नीट्स इसमें मिलता है 45% sRGB यहां पर दिया गया है आगे चलके डिस्प्ले भी चेक करेंगे डिस्प्ले का 4K एक वीडियो प्ले करेंगे और दिखाएंगे आपको सो पहले इंटर्नल कॉन्फिग्रेशन देख लेते हैं इसमें सो टास्क मैनेजर चलते हैं और वहां से मैं इसको आपको कॉन्फिग्रेशन दिखाता हूँ सो यहां से टास्क मैनेजर में चलता हूँ यहां पर पर्फॉर्फॉर्मेंस को सेलेक्ट करते हैं और यहां पर प्रोसेसर देख सकते हैं इंटल कोड़ा फाइफ प्रोसेसर है एक ग्यारा 35 जी स्रीस का यहां पर आपको प्रोसेसर मिलता है 4.0 इसका आपका बेस स्पीड है चार कोर प्रोसेसर, आठ थ्रेट्स इसमें आपको मिलते हैं यहाँ पे G35 G7 स्रीज का प्रोसेसर यहाँ पे आपको मिलता है साथी RAM की बात करें तो 3200 MHz का 16GB इसमें RAM है और RAM अपग्रेटबल भी है आप इसे 16GB तक और अपग्रेट कर सकते हो SSD की बात करें तो 512GB के SSD इसमें मिलता है NB, MB और 477GB यूज केने के लिए यहाँ पे आपको मिलता है ग्राफिक्स जो है Iris XC ग्राफिक्स है 16GB शेरिंग मेमोरी के साथ है तो आप ग्राफिक्स बगेर का भी काम इसमें नॉर्मल आप कर सकते हो चलते हैं एक आपको वीडियो प्ले कर लेते हैं और मैं वीडियो उसमें आपको चला के दिखाता हूं यहाँ पे आप वीडियो क्वालिटी देख सकते हो बहुत ही अच्छा वीडियो क्वालिटी है रजलेशन भी इसका बहुत अच्छा है और IPS पैनल है सो कि इस रेंज में बहुत अच्छा यहाँ पे इसका configuration आपको मिल जाता है अच्छा यहाँ पे आपका ये फोटो इसका webcam दिखाते हैं तो यहाँ पे आप वेब केम देख सकते हो बहुत अच्छा यहाँ पे आपका camera का picture भी बहुत अच्छा यहाँ पे click हो जाता है तो नॉमली वीडियो कॉल अगर आप करते हो या conference या meeting वगएर आप जोइन करते हो तो इसमें भी आपको बहुत अच्छा यहाँ पे camera भी मिल जाता है So overall जो है इसका configuration मैंने आपको बताया है बहुत ही अच्छा configuration है light and thin laptop है और इसका जो market price है आपका online जो इसका price हो एप्रोक्स 53 का है So guys उमीद करते हैं वीडियो आपको आच्छा लगा होगा अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe कर दोना वीडियो को like करना, comment करना, share करना और साथ यह अगर कुछ चीज छूट गया हो जो कि मैंने नहीं बता पाया हूँ तो नीचे comment box में comment करिए, मैं वहाँ पर आपको reply करूँगा So thank you so much